हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड की एनसीईआरटी की बुक जिसका नाम है मारीगोल्ड, ठीक है। और हम हल्दीस एडवेंचर के उसमें एक पोयम दी है आपको, इसका नाम है the paddling pool. इसको आज हम पढ़ेंगे। देखिए ये थर्ड पार्ट है मेरा, फर्स्ट और सेकंड पार्ट की मैं वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपको वो चाहिए तो एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिए। अगर आपको सेकंड क्लास के हिंदी की क्वेश्चन आंसर चैप्टर्स चाहिए तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो चलिए हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। The paddling pool. देखिए paddling pool का मतलब होता है छोटा सा तालाब, देख रहे होंगे आप यहाँ पे, इसी को कहते हैं, ठीक है ना। पैडलिंग, पैडलिंग में होता है छोटा सा तालाब। Down by the river on the way to school we have to pass by the paddling pool. देखिए डाउन मीन्स होता है नीचे, रिवर मीन्स होता है नदी, वे मीन्स होता है रास्ता, ठीक है। paddling pool मतलब मैंने अभी आपको बता ही दिया। The grass is green, grass means होता है, आ, घास और ग्रीन मीन्स होता है हरा। And the water cool, water आपको पता ही है, पानी को कहते हैं, कूल मीन्स ठंडा। And we stay to play by the paddling pool down by the river on the way to school. Play means होता है खेलना। देखिए बच्चों, इसमें बताया है बच्चों ने कि जब वो स्कूल जाते हैं, ठीक है ना, जब वो स्कूल जाते हैं तो उनके रास्ते में क्या पड़ती है, एक नदी पड़ती है, ठीक है। और नदी के पास में क्या पड़ता है, एक paddling pool यानी कि एक छोटा सा तालाब पड़ता है, तो उसको उन्हें पार करना होता है, ठीक है। पास में होता है पार करना, ओके। देखिए द ग्रास इज ग्रीन, इसका मतलब है जो paddling pool है उसके आसपास क्या है, हरी भरी घास भी है, ठीक है। और जो उसके अंदर पानी है, पै-, जो paddling pool है उसके अंदर पानी है, उसका पानी क्या है, ठंडा ठंडा है। अब आगे देखिए, and we stay to play by the paddling pool down by the river on the way to school. अब वो आगे क्या करते हैं, वहाँ paddling pool के पास रुक जाते हैं, यानी कि छोटे के तालाब के पास रुक जाते हैं और वहाँ खेलने लग जाते हैं। प्ले मीन्स क्या होता है, खेलना, स्टे मीन्स होता है रुक जाना। वहाँ रुक कर वो लोग खे-, खेलने लग जाते हैं। देखिए यहाँ पिक्चर में दिखा रखा है, ठीक है। बच्चा है, जैसे इसने बोट ले रखी है बना के, ठीक है, तो ये इसमें खेलने लग गया और उसके आसपास दो बच्चे हैं, वो भी उन्हें एंजॉय कर रहे हैं। तो इस पोएम में यही बताया है आपको कि जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो वहाँ पे एक छोटी सी नदी पड़ती है। उस नदी के पास में क्या है, एक paddling pool है, यानी कि एक छोटा सा तालाब है, तो वो उसे पार करते हुए जाते हैं। वो वहाँ पे रुक जाते हैं, उसके आसपास देखते हैं कि घास है, वो घास किस कलर की है, ग्रीन कलर की है, उसका पानी ठंडा है। वे वहाँ पे रुक के खेलने लग जाते हैं बोट से अपने और उसके फ्रेंड्स भी, और इंजॉय करते हैं। देखिए ये पोएम किसने लिखी है, एन बेरी ने पोएम लिखी है। इसके पोएट कौन है, एन बेरी। आप बच्चे को ये ज़रूर याद कराएं, ओके। तो अब आगे देखिए paddling pool से ही आपको यहाँ पे फिलअप्स दे रखे हैं। Let's write, fill in the blanks with the words given in the brackets. देखिए यहाँ पे आपको ब्रैकेट्स में कुछ वर्ड्स दिए हैं, आपको यहाँ पे फिलअप्स करना है। जैसे बोट है तो क्या करेगी, सेल, ठीक है। चिल्ड्रन क्या कर रहे हैं, प्ले करने। बर्ड्स क्या कर रही हैं, सिंग, यानी कि गाना गुनगुना रही हैं। जो डॉग्स है, डॉग, डॉग क्या करते हैं, बार्क करते हैं, यानी कि भौंकते हैं, तो आप वो लिख देंगे, ठीक है। बेल्स क्या करती है, रिंग, यानी। नेक्स्ट देखिए, write the names of the days of the week you can beginning with Sunday. अब यहाँ पे आपको, आपको संडे मंडे फील करने हैं और स्टार्ट कहाँ से करना है, संडे से। जैसे S U N D Y Sunday, M O N D Y Monday, T U E S D Y Tuesday, W E D N E S D Y Wednesday, Thursday, T H U R S D Y Thursday, Friday F R I D Y Friday, S A T U R D A Y Saturday. Haldi wrote her name at school in this way. Haldi ने अपना नाम लिखा कैसे, ऐसे, Haldi, H A L D I, Haldi. She made one mistake, what was it. उसने एक गलती की, वो क्या थी। राइट हर नेम करेक्टली। देखिए यहाँ पे आपको हल्दी का नाम करेक्टली लिखना है, H A L D I, यानी कि कैपिटल लेटर में। और यहाँ पे इसने क्या गलती करी, स्मॉल लेटर में अपना नाम लिखा है, ये गलती करी थी इसने। Next, now write your name correctly. अब आपको यहाँ पे अपना करेक्ट नेम लिखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया ललिता, ठीक है। तो पहला लेटर मैंने क्या बनाया, कैपिटल बनाया। पहला लेटर हमेशा नाम का कैपिटल ही होना चाहिए। Next, Haldi wrote I met a giraffe. Haldi ने लिखा I met a giraffe. She made two mistake, what are they, write Haldi sentence correctly. देखिए हल्दी ने दो मिस्टेक की और वो क्या है। पहली मिस्टेक तो उसने जिराफ का नाम नहीं लिखा, दूसरा उसने आई स्मॉल बनाया है, कैपिटल नहीं बनाया है। देखिए ये मैंने यहाँ पे सही कर दिया, ये आप खुद लिखेंगे, ठीक है। ये वाला आपने खुद करना है, यहाँ पे जिराफ का नाम लिखना है।
Let's get ready for school. What do you do before going to school? आप स्कूल जाने से पहले क्या करते हैं? Put put Y for yes and N for no. ठीक है, आपने यहाँ पे अगर यस है तो वाई लिखेंगे, अगर नो है तो आप नो लिखेंगे, एन लिखेंगे यानी कि। देखिए हैव अ बाथ, अगर आप नहाते हैं तो आप यस लिखेंगे। अगर आप जाने स्कूल जाने से पहले क्लाइंब अ ट्री, क्या पेड़ पे चढ़ते हैं आप, तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे? No. And play in the bark park, क्या आप वहाँ पे खेलते हैं स्कूल जाने से पहले, तो यहाँ पे लिखेंगे नो। कॉम योर हेयर, जाने स्कूल जाने से पहले आप कॉम भी करते हैं अपने बारे में, yes. Feed the birds, school जाने से पहले आप बर्ड्स को दाना डालते होंगे, यस, सुबह उठ कर डाल देते होंगे आप। Next, help to milk a cow, क्या आप स्कूल जाने से पहले अपनी मम्मी की हेल्प करते हैं, क्योंकि आप छोटे बच्चे हो तो नहीं करते होगे, तो आप यहाँ पे लिखेंगे no. Fill in the blanks with before और आफ्टर। बिफोर मीन्स होता है पहले, आफ्टर मीन्स होता है बाद में, आपको यहाँ पे फिलअप्स भरने हैं। ठीक है। Eating food I wash my hand, खाना खाने से पहले आप हैंड्स धोते हैं, ठीक है, धोते हो ना, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे? Before. Next, after reaching school I sat in class, school पहुँचने के बाद आप क्या करते हैं? अपने सीट पर बैठ जाते हैं। After eating food I wash my mouth, खाना खाने के बाद आप क्या अपना मुंह धोते हैं। Reaching home I do my homework, आप घर पहुंचने के बाद अपना होमवर्क करते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे आफ्टर। आगे देखिए यहाँ पे आपको एक बेल के लिए पोएम देखिए, बेल्स यानी कि घंटी के लिए एक पोएम दिया, लेट्स सिंगिंग, आपको इसको खाली गाना है। देखिए, ding dong ding dong all the bells are ringing, ding dong ding dong it's a holiday, ding dong ding dong all the bells are singing, ding dong ding dong let's go out and play. मैं आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरी वीडियो हेल्पफुल रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाना इसलिए कहा जाता है जब भी कोई भी वीडियो पोस्ट करे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आए आपको। ठीक है, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.